तो मैं कहूँगा कि मत लेना। और जिन भाइयों के पास ये फ़ोन है, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हो आप? हाँ भाई, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले Vivo Y20 के बारे में। तो अगर आप भी इस फ़ोन को लेने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, और जिन भाइयों के पास ये फ़ोन है उसे मैं स्पेशली कह रहा हूँ कि इस वीडियो को पूरा देखो, because आपको पता चलने वाला है कि आपने क्या गलती करा इस फ़ोन को लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी फ़ोन के बारे में, सारी स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में, क्या आपको अच्छा मिलता है, क्या ख़राब मिलता है और क्या आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो बस वीडियो को पूरा देखते रहो। तो चलो जानेंगे आगे की बात गुरु जी टेक के साथ। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इस फ़ोन की प्राइस की। तो इसका जो फर्स्ट वेरिएंट आता है
चार जी बी की रैम और चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज।
जिसका प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया। और इस प्राइस रेंज में आपको क्या अच्छा मिलता है और क्या ख़राब मिलता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो बात कर लेते हैं इस फ़ोन की कुछ हाईलाइट फीचर्स के बारे में। तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी लगी हुई मिलती है, साथ ही अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर मिलता है, तो ये अच्छी बात है। वहीं आपको इस फ़ोन में साइड माउंटेड fingerprint मिलता है, जो कि अभी बहुत ज़्यादा चला हुआ है और सबको यही मांगता है, तो ये सही है भाई। वहीं इस फ़ोन का जो डिज़ाइन है और लुक है वो भी मुझे सही लगा भाई। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन में आपको क्या कुछ खराब मिलता है। तो फर्स्ट ऑफ फर्स्ट इस फोन का डिस्प्ले, इसमें आपको 6.51 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है। यहाँ पे आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले नहीं मिलता है, तो इससे उतना फर्क नहीं पड़ने वाला है आपको, because आप समझते हो कि फुल एच डी प्लस क्या होता है और एच डी प्लस क्या होता है, तो आपको ये भी बात समझ में आती होगी। वहीं बात कर ले इस फोन की कैमरे की, तो कैमरा भी मुझे इसका बिल्कुल सही नहीं लगा। इसमें आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर तेरह मेगापिक्सल का है, वहीं दो मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल है और दो मेगापिक्सल के एक और कैमरे हैं। वहीं आपको आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है जो कि वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। तो ये सारी बात तो हो गई, अब बात कर लेते हैं इस फोन की प्रोसेसर की, because processor पे ही फोन स्टेबल रहता है। तो इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 460 मिलता है, तो वो मुझे बिल्कुल सही नहीं लगा इस प्राइस रेंज में। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस फ़ोन को आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो देखो भाई, आप बारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया देकर चार जी बी और चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट लोगे, इसकी स्पेसिफिकेशन भी उतनी अच्छी नहीं है, आपको प्रोसेसर भी उतना अच्छा नहीं मिलता है, कैमरा भी उतना अच्छा नहीं मिलता है, आपको डिस्प्ले भी अच्छा नहीं मिलता है। खैर बैटरी इसमें अच्छी है, चार्जर भी अच्छा है, तो मैं कहूँगा कि मत लेना। और जिन भाइयों के पास ये फ़ोन है वो तो ले चुके हैं भाई, तुम भी बुरा मत मानना। तो आप इस फ़ोन को छोड़कर दूसरे फ़ोन की तरफ जा सकते हो भाई, because इस रेंज में बहुत ही अच्छे अच्छे स्मार्टफोन आ चुके हैं मार्केट में। तो यार आज की इस वीडियो में बस इतना ही। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर लो और भाई बेल आइकन को ऑल पे रखना। तो मिलते हैं फिर से किसी और ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय मेरे भाई।